नवश्कार दोस्तों अब सभी का विश्व भारती चैनल में बहुत-बहुत स्वाबत है आज हम आपको जो जानकारियत देने जा रहे हैं जिसकी एनलेसिस करने जा रहे हैं वो आरियन खान और अनीर देश्मुक जो की अब तक इनका पता नहीं चलना कहां पर है तो आरियन ख करीब करीब साड़े दिन बेगे आस पास के आदेशों के पाद हात में मिलने के बाद उन्हें सेश्ट जाना था वहाँ पर एक लास रुपे के जामिंदार वहां पेश करने थे और वहां से इप्लीज आप लेना था हाला कि आसपास तक उन्होंने अर्थरोड जिल में वह आदेश वह टपाल पेटी वहां पर उती बॉक्स होता है उसमें डालने ज़रूरी थे फिर भी उन्हें साथ बज़े तक की अवधी प्रदान कर द अर्इन खान भाराने की संभावना है और अगर उन्होंने वह आदेश वहां पहुचा दिये हैं तो शनिवार की सुबह सुबह यानि कल शुबह सुबह वह जेल से बाहर आ जाए नवाब मली में जो इतना बड़ा हमाँ ख़़ात करके रखा था उसमें नवाब मली के खिला के एंडर तो शेडुल काश शेडुल ट्राइब का कमिशन आता है उनके पास उन्होंने शिकायत दर्च करवा दी है फेज दी है नौ मली के खिलाफ जो की एंसीपी के प्रवक्ता है हाला कि वह एक मंत्री हैं लेकिन मंत्री जैसा बरताव उस शबत के हिसाब से वह नहीं कर बसना जो की बिल्कुल गलत काम है और खास करके जिस समाथ से संगमानिय समीर वानिड़ साहब आते हैं उस स्पेसिफिक जादी के खिलाफ इस तरह का कोई भाव रखना कि अपने आप में एक गया काम है और दखल बातर गुना भी है उसमें देखने आगे क्या होता है यह भ इन्हें एड़ोकेट यास्मिन वानकेडे उन्होंने भी अमबोली पुरी स्टेशन में कुछ शिकायत दर्च करवाई है या शायद शिकायत भेज दी है वहाँ पर आते अनित देश्मुक के विशह में अनित देश्मुक जो की अब तक फरार माने जा रहे थे यानी अंडर अप्लिकेशन में हिल्प करेंगे अपना स्टेटमेंट लिक वाएंगे और वगएरा वगएरा इत्या दी या फिर वो जो समन्ज उने भेजा गया है ये की चार या पाँच ये सब कौश किये जाए यानी परखास किये जाए ये सब हाइपोट ने उनकी पूरी उनके वकीर वहाँ हाँ SUPERPOL हमा और उनकी जो तेक्किकात है जो उनकी चार्च है उनके वकीरों के सामनी की या सके गी उन्हें एडी के दव्टर में जाना होगा ये बिल्कुल तैभ हो चुपा है और इडी को अधिकार ये चार्च करने का ये हाई कोट ने अपने आपने म जो सचिन वाज़े हैं जिन्होंने इनाई कोट को एक पत्र लिखा था जिसमें इन्होंने सब्सक्राइब कहा था कि इन्हें कहा गया था कि हमारे जो बॉस हैं वो बड़े नाराज हैं कि आपको इतने समय के बाद भाल किया गया खाते में नहीं घरखाते में वोम डेपाटमेंट में वापेस नोकली पे लाया गया है देखिए यह काफी सारे साल पहले तो सस्पेंट रहे और उसके बाद में इन्हें डिसमेश भी किया गया वो भी हाइपोट के आदेश पर उसके बावजूद उन्हें लाया गया किसके आदेश से परंबीर सिंग ने निरे बिया परंबीर खुदी खरार चल रहे हैं तो क्या इसमें कोई बहुत बड़े नेताओं का हाथ है उच्चस्तनियन नेता महाराष्टर के जिनसे परंबीर को भी जानका खत्रा है और इन्हें भी जानका खत्रा है क्योंकि अगर यह वहां हाजर हो महाजे ने बात बताई दी इनके बारे में वैसे उन्होंने एक और महाराष्टर के मंत्री और बहुत बड़े निता परिवान मंत्री के खिलापी उन्होंने बयान दिया था इस सब विशह में क्या होता है यह तो देखना अभी बाकी है क्या जो संबावन हैं मंबे हाई पोट का यह ओर्डर आने के पाद इस विशह में हमने कुछ लिगल एक्सपर्ट से और कुछ पोलिटिकल एक्सपर्ट से चर्चा कि उन्होंने कहा कि अगर यह सुप्रीम पोट में अपील में भी जाते हैं इनी सर्वोच डेले में तो भी इन्ह इसे हालात में जब महराश्रा के अंदर 15 से ज्यादा बड़े बड़े नगरपालिका और महानगरपालिका के चुनाव होने जा रहे हैं आने वाले फेबरोरी और मार्च 2020 में क्या ये सब चीज की परच्छाई उस पर पढ़ेगी इस मिशह में आपकी क्या राय है दूसरी की बात हमें जो लगता है कि जनता और खास करके आजकल की जो यह पीडी जो अपने मुबाइल और टाबलेट के उबड़ दो मिर्ट में देख लेती है कि कहां पर क्या हो रहा है इंटरनेट का उप्योग करके वो तो नहीं भूलेंगे पहला जमना और था कि जानकारी जनता देख रहा है कि यह सब चीजों का परिणाम ना स्रिफ महाराश्ट्रा के पंद्राया उससे ज्यादा जो महानगरपालिक और नगरपालिका के चुनाव आने जा रहे हैं खास करके ब्रेन मुंबई महानगरपालिका तो हूंगे हूंगे पर कॉंग्रेस जो की इन लोगों के यह साथ में खड़ी यह महाराश्ट्रा में उन्हें आने वाले समय में जो सात राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं यानि फेब्रवरी और मार्च में पांच राज्यों में पंजाब, उत्रप्रदेश उतरा खंड बगर बगरा और गौवा और नहनीपुर और इसके से से साथ दिख रहा है जिस तरह से यह जो नील देश मुख है और उनकी जो पार्टी है और साथ में कॉंग्रेस यह इस अंतरराश्ट्री ड्रग लॉबी के साथ खड़ी है जो की देशों की वह आप पीडियों को बरबात करने पे दुले इन्हें ख्यालाब है नहीं है यह जंत के तरीके से लेना प्राप करना यह आप सभी का यहनी हम सभी का यह पूरा पूरा अधिकार है तो लिख और अरेयं खान की जानकारी तो हुमने आपको बदा दी और कै मैं धिश्मुक की भी जानकारी आहränतों ब्दा दी आने वाले समय में जिस तरो से जनता समीर पेठा हुआ है जयन में बैठा हुआ है यह सब आसानी से जाने वाला नहीं है यह सब का खामिया जा कि नेश्टनलिस पार्टी को कॉंग्रेस हो या फिर उनके साथ में आजकर चिंसेना भी है इने अलगी तरीके से भुगतना पड़ेगा यह कितना भी माहुत बदनने की कोशिश कर ले इनको यह समझ में नहीं आ रहा है तो यह जिस तरह से लोगों से इन्होंने मतदान मंगा था और लिया था भारदियंद यह सब पूरे विशय में हमारे सभी दर्शकों की या आपकी क्या रहा है यह जरूर नीचे आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं और आप हमारे इस वीडियो को अगर आपको यह अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप जरूर लाइक करें और आपके सभी जि बहुत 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 झाल झाल